जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आप देख रहे हैं यहाँ पे बीएसएससी विद्यार्थी के लिए खबर है और बीपीएससी वाले विद्यार्थी के लिए भी इसके बाद खबर है। जस्ट ये सभी स्टूडेंट के लिए चैनल है, तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें। स्टूडेंट से रिलेटेड जो भी मुख्य खबर होता है वह सुबह में इस पर दिखाया जाता है। सबसे पहले देखेंगे और दूसरे दिन भी की पहली पाली में पारी में दानापुर के बीएस कॉलेज से पेपर वायरल के मामले में दो धराए दो धरा गए हैं। कौन कौन देखिए कहाँ से हैं, क्या है। रोहतास के छात्र और प्रशांत कुमार ने परीक्षा खत्म होने से एक मिनट पहले खींची थी फोटो, पचपन मिनट बाद दो साथियों को भेजा था। अब यहाँ पे देखेंगे विस्तार से क्या है कैसे है। बिहार यानी संवाददाता पटना से है ये बीएसएससी पेपर। देखिए, बिहार एसएससी की तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा के दूसरे दिन यानी 24 दिसंबर और 2022 को पहली पाली में परीक्षा दे रहे रोहतास के एक छात्र प्रशांत कुमार ने भी प्रश्न पत्र वायरल किया था। बीएसएससी के ओएसडी मनोज कुमार की सूचना पर बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई ईओयू ने इस संबंध में अलग से मामला दर्ज कर दर्ज कर छानबीन शुरू की। शुरुआती जांच में पता चला कि उक्त परीक्षा सुबह 10 बजे से दोपहर बारह बज के पंद्रह बजे तक हुई थी। दानापुर के बीएस कॉलेज स्थित केंद्र पर परीक्षा दे रहे रोहतास यानी विक्रमगंज के धन धनगई कचहरी गांव निवासी प्रशांत कुमार ने बारह चौदह बजे अपने मोबाइल से प्रश्न पत्र की फोटो खींचकर एक बज के दस मिनट पर अपने दो मित्रों को भेजा। यानी जब यह प्रश्न पत्र बाहर भेजा गया उसके पचपन मिनट पूर्व ही परीक्षा समाप्त हो गई थी। ईओयू अधिकारियों ने मामले में परीक्षार्थी प्रशांत और उसके दो दोस्त सहित दो लोगों को गिरफ्तार किया है। उन्होंने कहा कि यह मामला साजिश कर परीक्षा में व्यवधान उत्पन्न करने का है। गलत उद्देश्य से इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का चोरी छिपे दुरुपयोग कर प्रश्न पत्र का फोटो खींचा गया खींचकर वायरल किया गया, जो एक गंभीर मामला है। देखिए, गंभीर मामला लेते हुए इनको गिरफ्तार किया गया है। इनसे भी पूछताछ किया जाएगा। आगे का जो भी खबर आएगा आप सबको बताया जाएगा। अब देखिए, थोड़ा सा ध्यान देंगे बीपीएससी के लिए। इसके बाद जस्ट एक न्यूज़ है, उसको भी देखेंगे। जो भी आपके लायक होंगे आप जरूर समझेंगे। यहाँ पे आइए, सबसे पहले बीपीएससी से पहले एक बता दें, पटना विविध यानी पीयू पटना यूनिवर्सिटी में यदि आप पीएचडी करना चाहते हैं तो आज से आवेदन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे पटना विविध पीएचडी टेस्ट के लिए आज से करें आवेदन। पटना विविध ने पीएचडी एडमिशन टेस्ट यानी पैट 2022 की तिथि जारी कर दी। स्टूडेंट 6 से 28 जनवरी तक आवेदन कर सकते हैं। टेस्ट 25 फरवरी को होगा। पैट कुल 28 विषयों के लिए होगा। इसमें अलग अलग सब्जेक्ट में करीब 500 सीटें हैं। सबसे अधिक सीट साइंस में है। टेस्ट के बाद सभी प्रक्रिया जल्द समाप्त कर अप्रैल तक सफल प्रति प्रतिभागियों को इनरोल कर लेना है। रिजल्ट के बाद सफल अभ्यर्थी से कोर्स में नामांकन के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। पीजी में समान वर्ग के लिए स्टूडेंट को पचपन फीसदी और आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए पचास फीसदी अंक होना जरूरी है। यानी आप देख सकते हैं, यदि आपका पीजी में इतना है तो आप पीएचडी करना चाहते हैं तो आप पटना यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर सकते हैं। ये आपका आवेदन आज से शुरू हो चुका है। अब आते हैं अन्य खबर यानी बीपीएससी पर। यहाँ पे देखेंगे बीपीएससी अड़सठवीं में तैंतालीस पद बढ़े, यानी बीपीएससी अड़सठवीं पहले जो पद था उसमें तैंतालीस पद बढ़ाकर अब दो सौ चौबीस पद हो गई। तो इसमें देखेंगे क्या क्या बढ़ा, कैसे बढ़ा, इस बात को जानेंगे। तो यहाँ देखेंगे बीपीएससी बीपीएससी ने अड़सठवीं में संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा में सीटों की संख्या बढ़ा दी है। अब सहायक आपदा प्रबंध पदाधिकारी के तैंतालीस पद अड़सठवीं की संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा में भी भरी जाएगी। बीपीएससी के परीक्षा नियंत्रण ने बताया कि विज्ञापन प्रकाश प्रकाशन के बाद अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से आपदा प्रबंध विभाग के कुल तैंतालीस रिक्ति प्राप्त हुई है। इन रिक्तियों को अड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा से जोड़ा जोड़ दिया गया है। अब अड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा के अंतर्गत रिक्तियों की कुल संख्या तीन सौ चौबीस हो गई है। सबसे पहले बता दें कि आपका जो एग्जाम है वह बारह फरवरी को संभावित है। संभावित ना मान के उसको हंड्रेड परसेंट मान के तैयारी करें, अच्छा से तैयारी करें। किसी प्रकार का कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। आपको किसी भी शिक्षक का इंटरव्यू देखना है तो भी आप बोलेंगे, उनका हम इंटरव्यू लेकर आपसे रिलेटेड बीपीएससी वाले विद्यार्थी या जो भी कमेंट हो कमेंट करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।